आज मैं आप सबे के साथ चai करने वाले हैं जीरा राइज células बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका अपको जल्दी बनके त्यार हो जाता है और सौगत करते हूं आफ सभी का अपने चैनल आयांस की चैनल में तो चलिए आज की बहुत ही सिंपल और मज़दार सी रस्पी बनाना सुरू करते हैं जीरा राइस बनाने के लिए मैंने यहां पर देड़ कप चावल लिया है यह बासमती चावल है यह बहुत यह आसानी से मार्केट में मिल जाता है तो सबसे पहले हमें चावल को दो लेना है अच्छे से हमें इसे भीगा के नहीं रखना है बस इसे ऐसे वास कर लेना है दो से तीन बार तो यहां पर मैंने इसे वास कर लिया है दो से तीन बार इसे अच्छे से दो लेना है और अब हम इसे ऐसी छोड़ेंगे तब तक हम आग यह जीरा रश्य और जीरा को थोड़ा साथ कर दो चला लिए जीरा जाएगा हम इसमें डालेंगे दो भर इमिट्स इस तरीके से बड़ेंदे पीसे में और एक राष्य प्याज इसे केश्ट बहुत ही अच्छा आता है बट आप चाहे तो प्याज को इसके भी कर सकते हैं के टालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे थोड़ी दियों में चला लेंगे तो इसे मीडियूम फ्लेम पे बीच बीच में चालाते हुए हमें थोड़ा से प्लोड़ा इसने प्राओं ठाला है बस थोड़ा सा पortalगर आप को एक सान की अच्छला provided के बाद हम डालने के यह तो पानी में तो के अधा क्यों जालने के बाद लिगते में 10 स्कुटेकर के पह sempre Bible दो पनि देज्चावन के बाद के बादím दो कुकल ठाई नाव हो जायगा ना तो हम इसे कॉलेंगे तो यहां पेहले हैं बश्यान पहसाई है निकल निगए लित्टि कुणल हो गांने चुंप लिखने के एक में पहस्ムinnा करूँ आद नीचे यहां चाहे दूपन कब पंमना जाएक दूपना करें नहीं करूंद अब कूकर को खोलेंगे तो यह देखिए हमारा जीरा राइस बहुत ही अच्छे से बन के तयार है चावल भी बहुत ही अच्छे से पग गया है आप देख सकते हैं तो जैसे हम थोड़ा सा थंड़ा हो जाएगा दो से तीन मिनट बार हम इसे एक चमत से इस तरीके से मिला लें करने मिला लेंगे इससे तरीके से इसमे दालेंगे थोड़ा से तरह बारी कटा हुआ राव और शूद भाकर लें मिला लेंगे तो यह तो यह तो यहां कि आरे जीरा रैस व्न और आपने देखा यह बहुत ही जड़पड बनके त्यार हो जाता है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे तो यह देखे हमारा बहुत ही टेश्टी बहुत ही मजडार बहुत ही आसान जीरा राइस बनाना आप ज़रूर बनाईए क्योंकि इसे बनाना भी है आसान है और बहुत ही जल्दी बनके त्यार हो जाता है और खाने में तो बहुत ही दाल लगता है इसे कोई भी सब्ची बहुत ही अच्छी लगती है तो आप भी जीरा राइस इसी तरीके से बनाएं और इस पर हम थोड़ा सा धनिया से गानी सिंग कर देंगे तो यह मैंने दाल मखनी के तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले तो चलिए मिलते हैं एक और ऐसी ही नई और मज़राज की रेस्प्री पीजा तब तक के लिए टेट के एंड़ाएं बाए